वर्ष 2023 जा रहा है और अपने जाते जाते आप लोगों को 2024 के लिए नई खुशखबरी, नई अवसर, नई अपॉर्चुनिटीज आप लोगों के लिए लेकर के आ रहा है। उड़ीसा में 1375 PGT पोस्ट निकली है। मैं इसकी पूरी जानकारी आप लोगों को देने वाला हूं। महत्वपूर्ण है ये जानकारी आप लोगों के लिए। अगर आप लोग अपने अवसर तलाशते हैं तो ये अवसर आप लोगों के लिए 2024 की पहली वैकेंसी के रूप में आप लोग इसको देख सकते हैं। क्या है पूरी जानकारी मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। देखो, उड़ीसा पब्लिक सर्विस कमीशन के माध्यम से ये नोटिफिकेशन निकाला गया है और इसको नोटिफिकेशन को निकाला गया है 30 दिसंबर को, यानी कि कल ये नोटिफिकेशन निकला। कौन आवेदन कर सकते हैं या क्या एलिजिबिलिटी होगी, सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं। 1375 जो पोस्ट है इनको आप लोगों को कब से अप्लाई करना है? 31 जनवरी से आवेदन शुरू हो जाएंगे ऑनलाइन और 2 मार्च तक आप लोग आवेदन कर पाएंगे। यहाँ ये ध्यान रखने की बात है कि 2 मार्च 2024 जो है वो लास्ट डेट है, मतलब अभी आप लोगों के पास पर्याप्त समय है। आप लोग जो है तैयारी अभी से शुरू कर दीजिएगा, ये मत सोचिएगा कि फॉर्म भरे जाएंगे उसके बाद हम लोग ये सब पर विचार करेंगे। पूरा सिलेबस बताया गया है, एग्जाम पैटर्न बताया गया है, बहुत अच्छा एग्जाम पैटर्न है, बहुत अच्छा सिलेबस है, पढ़ने वाला सिलेबस है, ठीक से तैयारी करने वाला सिलेबस है। मैं आप लोगों को यहाँ बता देता हूं पहले किस सब्जेक्ट में कितनी पोस्ट है। एंथ्रोपोलॉजी जो है इसमें 5 वैकेंसी है, बॉटनी में 50 है, कॉमर्स 48, केमिस्ट्री 69, एजुकेशन 28, इंग्लिश 193, बहुत अधिक पोस्ट है इंग्लिश में। और इकोनॉमिक्स जो है उसमें 151, जियोग्राफी 7, जियोलॉजी 2, हिंदी में 14, हिस्ट्री में 141 और होम साइंस में 16, लॉजिक या फिर फिलोसफी जो है उसमें 51, मैथमेटिक्स में 40, ओडिया में जिसमें सबसे ज़्यादा पोस्ट है 223, फिजिक्स में 63, पॉलिटिकल साइंस में 142, साइकोलॉजी में 16, संस्कृत में 21, सोशोलॉजी में 35 और स्टेटिस्टिक्स में 9, जियोलॉजी में 50, उर्दू में 1, कुल मिलाकर के 1375 पोस्ट निकली हुई है PGT के लिए। रिजर्वेशन कैटेगरीज के लिए अलग अलग जो है इसमें दिया हुआ डिटेल। आप लोगों की एज क्या रहेगी, इसमें एज बताई गई है कि एज आपकी मिनिमम रहेगी 21 वर्ष, 21 वर्ष से लेकर के और अधिकतम जो है 38 वर्ष तक आप लोग इसमें आवेदन कर पाएंगे, जो कि आप लोगों को 1 जनवरी 2023 के अनुसार कहा गया है। 1 जनवरी 2023 के अनुसार आप लोगों की जो एज है वो इतनी होनी चाहिए। और जो लोग इन सर्विस हैं, पहले से लगे हुए हैं, उनको 45 वर्ष की एज कहा गया है। और आप लोगों को एजुकेशनल क्वालिफिकेशन कहा गया है, जो मास्टर्स डिग्री है उसमें 50% अंक आप लोगों के होने चाहिए और इसके अतिरिक्त आपका बीएड आप लोगों के पास होना चाहिए। और तीसरे नंबर पर कहा जो कंप्यूटर में आप लोगों का कंप्यूटर एप्लीकेशन में जो है वो डिग्री या फिर कोई डिप्लोमा कंप्यूटर एप्लीकेशन का भी आप लोगों के पास होना चाहिए। ये तीन आप लोगों के लिए क्वालिफिकेशन है। आप लोगों को कोई शुल्क नहीं देना फॉर्म भरने के लिए, फ्री में ये आप लोग भर पाओगे।
सिलेक्शन का मेथड आप लोगों का रहेगा कि आपका पहले एक रिटन एग्जाम होगा, फिर उसके बाद आप लोगों का इंटरव्यू होगा। रिटन एग्जाम भी जो है वो एक स्टेप में नहीं है, रिटन एग्जाम भी तीन एग्जाम होंगे। रिटन एग्जाम में भी paper one, paper two, paper three. Paper one में जो है सौ क्वेश्चन होंगे, जिसमें कि आप लोगों को जनरल इंग्लिश के पचास और जनरल नॉलेज के जो है वो पचास प्रश्न होंगे। दोनों में मिलाकर के सौ नंबर का पेपर होगा। दो घंटे का टाइम आप लोगों को दिया जाएगा इसमें। और इसी तरह से जो पेपर टू होगा वो भी सब्जेक्ट का होगा, पेपर थ्री होगा वो भी आप लोगों के सब्जेक्ट का होगा। जिस भी विषय से आप लोग आवेदन करेंगे उसमें पहले एक जो है उसी ऑप्शनल सब्जेक्ट जो भी लेंगे, एक पेपर दो घंटे का उसका होगा, उसके लिए अलग से सिलेबस दिया हुआ है। पेपर थ्री के लिए भी अलग से सिलेबस दिया हुआ है और सौ प्रश्नों का ही पेपर जो है वो दो घंटे के लिए वो होगा। नेगेटिव मार्किंग रहेगी, 25% नेगेटिव मार्किंग है इसमें। और इसके अतिरिक्त आप लोगों को मिनिमम 33% आपको मार्क्स लाने पड़ेंगे क्वालिफाई करने के लिए। फिर आप लोगों को कह रहे हैं कि इंटरव्यू हो जाएगा और तीस नंबर का आपका इंटरव्यू है, तीस नंबर का कुल मिलाकर के आपको इसके मार्क्स जोड़ करके मेरिट बना करके ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। ठीक है आप लोगों के लिए। लेकिन इसमें एक बात महत्वपूर्ण है, प्रश्न ये उठता है कि पूरे भारत से क्या कोई भी आवेदन कर सकता है? तो इन्होंने लिखा तो है कि पूरे भारत से कोई भी आवेदन कर सकता है, परंतु ये परंतु शब्द जो है बड़ा खतरनाक भी लगता है कभी कभी, लेकिन उसके पास ये योग्यता होनी चाहिए। क्या ओडिया जो है वो उसके पास या तो उसने जो है मिडिल स्कूल उड़िया भाषा के साथ पास किया हो, मतलब उड़ीसा से ही उसने टेंथ की हुई हो, तो मतलब पूरा भारत तो फिर कहाँ हो गया इसमें, सब लोग अपने अपने राज्य में टेंथ करते हैं, या फिर नहीं पूरा आप बाहर के लोग भी आवेदन कर सकते हैं। उसके लिए आगे बताया गया है मैट्रिकुलेशन जो है वो पास किया हुआ हो उड़िया के साथ आपने। कुछ लोग जैसे अपने लैंग्वेज जो है वो किसी ने उड़िया लेकर के पास की है तो इसमें आवेदन कर पाएंगे। या फिर आप लोग जो है आठवीं कक्षा में आपने एक माध्यम आपकी पढ़ाई का जो है वो उड़िया रहा हो, कहीं के भी रहने वाले हो पर उड़िया माध्यम से पढ़ाई की हो, क्योंकि उड़िया में आप लोगों को उड़ीसा में जाकर के नौकरी करनी है तो उड़िया आप लोगों को आनी चाहिए, इनका मुख्य मुद्दा ये है। और आप लोगों ने जो है मिडिल इंग्लिश स्कूल स्टैंडर्ड पर जो है वो उड़िया से पास किया हुआ, कुल मिलाकर के उड़िया किसी न किसी स्तर पर आप लोगों ने पढ़ी होनी चाहिए, तभी आप लोग यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी मेरे द्वारा आप लोगों को दी गई है। महत्वपूर्ण पॉइंट ये है कि आप लोगों को एग्जाम की कोई फीस नहीं है और आवेदन जो है आप लोगों को इकतीस जनवरी से दो मार्च तक कर देने हैं। अगर आप लोगों को कोई प्रश्न है वो छोड़ दीजिए, मैं आप लोगों को इसका डिटेल में सिलेबस लेकर के एग्जाम पैटर्न पर थोड़ी सी और चर्चा करके कितने गुना कैंडिडेट इंटरव्यू के लिए बुलाए जाएंगे, कैसे आप लोगों को इसकी तैयारी करनी है, डिटेल एडवर्टाइजमेंट लेकर के मैं आप लोगों के लिए फिर उपस्थित होऊंगा। आपके प्रश्नों की प्रतीक्षा रहेगी। नमस्ते।